Hello everyone, welcome back once again to Parcham. आज का सेशन geography में climatology का लेक्चर नंबर थ्री है। लेक्चर नंबर वन और टू में हम पहले क्या पढ़ चुके हैं? Atmosphere के बारे में। हमने Atmosphere के वेरियस स्ट्रक्चर्स देख लिए, जो जो लेयर्स हैं वो देख ली, उनका कॉम्पोजिशन देख लिया, किन चीज़ों से बनी हुई हैं वो लेयर्स, और इनके रोल या फंक्शंस भी देख लिए। आज के सेशन में क्या पढ़ने वाले हैं? Insolation एंड electromagnetic radiation क्या होता है? ये सन से रिलेटेड कुछ है, है ना, सन से रिलेटेड कुछ है, सन के radiation से रिलेटेड है। बिकॉज अर्थ पे जो भी climatology चल रही है, क्लाइमेट के फिनोमिनन चल रहे हैं, वो प्रेशर से रिलेटेड हो, विंड सिस्टम हो या टेम्परेचर डिफरेंसेस एंड चेंजेस हो, वो सब किस वजह से होते हैं? They are all ultimately because of the sun and sun's energy जो हम तक पहुंचती है। तो आज के सेशन में हम जानने की कोशिश करेंगे कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स। क्या है वो क्वेश्चंस जो आज डील करेंगे? सबसे पहले सन हमारे लिए यानी अर्थ के लिए अल्टीमेट एनर्जी सोर्स है। अगर सन नहीं हो तो कोई भी लाइफ प्रोसेस नहीं हो सकता, धरती पे लाइफ पॉसिबल ही नहीं हो सकती, climatology तो दूर की बात होगी। सो, अगर sun ultimate source of energy है तो सन को भी कहीं से एनर्जी मिल रही होगी। क्या है सन का एनर्जी सोर्स, ये जानने की कोशिश करेंगे। देन ये जो एनर्जी है सन की, ये अर्थ तक कैसे आती है? बिकॉज हमें पता है स्पेस इज वैक्यूम, कोई मैटर नहीं होता वहां पे जिससे ट्रांसफर ऑफ एनर्जी पॉसिबल हो। तो कैसे सन की एनर्जी धरती तक आती है ये देखेंगे। किस किस तरह की एनर्जी आती है सन के थ्रू, क्या ये एक simple one form of energy है जिसे लाइट एनर्जी बोल दें हम, या कुछ और भी उसके अलग वेरिएशंस हैं, उसी लाइट एनर्जी में कोई टाइप सब टाइप्स हैं, वो भी हम देखेंगे। और अल्टीमेटली हम ये देखेंगे कि जब वो सूरज का प्रकाश यानी कि सूर्य तप या फिर आ, सन की radiation धरती तक पहुंचती है तो धरती किस तरह से उसको रिसीव करती है, क्या उसका टेक होता है, क्या एब्जॉर्प्शन, क्या रिफ्लेक्शन, तो ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे आज के सेशन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर ऑन climatology नंबर थ्री। तो स्टार्ट करते हैं हमारे अल्टीमेट एनर्जी सोर्स के एनर्जी सोर्स को जानने से, यानी कि सन को उसकी एनर्जी कहाँ से मिलती है, what is the source of sun's energy, और उसके लिए ज़रूरी थोड़ी सी ब्रीफिंग सन के बारे में हमें होनी चाहिए। डिटेल में अभी नहीं पढ़ेंगे, जब सोलर सिस्टम गैलेक्सी वगैरह के बारे में पढ़ेंगे तो अलग से एक सन के ऊपर चैप्टर हम लेंगे। चलिए, तो sun you must be knowing is a star, सूरज एक सितारा है, और जिस तरह से हर स्टार का एनर्जी सोर्स वो खुद होता है, they have their own light, they have their own energy, इसी तरह सन का भी एनर्जी सोर्स वो खुद ही है, वो अपनी एनर्जी खुद क्रिएट करता है। कैसे, कम्स द क्वेश्चन। सो एक प्रोसेस होता है जिसे बोलते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन। आपने सुने होंगे दो प्रोसेसेस, एक होता है न्यूक्लियर फिशन, एक होता है न्यूक्लियर फ्यूजन। फ्यूजन यानी दो चीजों का जुड़ना। तो सन का जो कॉम्पोजिशन है, सन सन के ऊपर कोई भी सॉलिड मैटर नहीं है, it is all gas. Okay, बहुत एक्सट्रीम एनर्जी की, हाई हीट की जब गैस होती है तो उसको एक नाम दे दिया जाता है और उसे कहते हैं, आई होप मैंने यहाँ लिखा होगा, प्लाज्मा स्टेट।
आपको तीन स्टेट्स पता होंगी, सॉलिड, लिक्विड, गैस, और गैस की बहुत हीटेड स्टेज को कहा जाता है प्लाज्मा स्टेट। तो सन के ऊपर दो गैसेस हैं प्राइमरीली, एक है हाइड्रोजन, दूसरा है हीलियम। ओके, हाइड्रोजन ही कंबाइन होके हीलियम बनाता है और इस प्रोसेस में बहुत सारी एनर्जी रिलीज होती है। क्यों? क्योंकि ये सब प्लाज्मा स्टेट में हो रहा होता है। Plasma state is very high heated state of a gas, और उस केस में इतनी ज़्यादा, अ, एनर्जी या हीट होती है कि जो आयंस होते हैं वो एटम से अलग हो जाते हैं, और फिर जब रिएक्शंस कैरी ऑन होते हैं, न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, तो immense amount of energy release होती है। तो यही सोर्स है सन के एनर्जी का, ठीक है। सो सन एनर्जी खुद से ही लेता है, इसमें hydrogen and helium atoms plasma state में होते हैं। अब आपको प्लाज्मा स्टेट समझ में आ गई, सॉलिड, लिक्विड, गैस, और एक फोर्थ स्टेट होती है plasma state, which is a very high temperature या high, um, uh, heated state of a gas, और उसको प्लाज्मा स्टेट बोलते हैं, जिसमें कि आयंस, uh, एटम से अलग ही हो जाते हैं, है ना। The sun generates energy from a process called nuclear fusion, जिसमें hydrogen nuclei, not atom, hydrogen nuclei मिलते हैं और हीलियम बनाते हैं। अब आपसे पहला क्वेश्चन आ रहा है, बताइएगा, अभी जब मैं आगे पढ़ा दूं तो बताइएगा कि कहाँ पर ये न्यूक्लियर फ्यूजन होता है। बहुत सारे पार्ट्स अभी मैं आपको बताऊंगी सन के, जैसे हम अर्थ का बोलते हैं ना, कोर, मैंटल एटसेट्रा, इसी तरह से सन के भी कुछ पार्ट्स मैं आपको बताऊंगी। Uh, some will be of its interior, some will be of the atmosphere. Sun का भी Atmosphere है, सन का भी इंटीरियर है। तो कहाँ पे ये न्यूक्लियर फ्यूजन होता है आपको मुझे कमेंट करके बताना है। चलिए, सो अब ये न्यूक्लियर फ्यूजन कहाँ होता है उसके लिए समझिएगा कि सन का एक इंटीरियर होता है, जैसे अर्थ का एक इंटीरियर होता है, और एक Atmosphere होगा। सो सन के इंटीरियर और Atmosphere में कौन-कौन सी लेयर्स आती हैं जल्दी से वो समझ लेते हैं। यहाँ पे आपको दिख रही है ये कुछ एक लेयर्स थोड़ी बहुत आपको दिखने में आ रही होंगी, है ना, तो पहले समझ लेते हैं। Sun's interior has a core. So बिल्कुल सेंटर में, बिल्कुल सेंटर में, अभी एक और डायग्राम अगली स्लाइड पे आएगा, वहां बेटर आप देख पाएंगे। एक कोर होता है, एक radiation जोन होता है। कोर, अब मैं आंसर बता दूंगी तो प्रॉब्लम हो जाएगी, मुझे बताना ही पड़ेगा वरना आप, ओके, द आंसर इज, अभी तक तो आपने कमेंट में कर ही दिया होगा। So the answer is nuclear fusion takes place in the core, core region में होता है। और जब यहाँ पे न्यूक्लियर फ्यूजन होता है और बहुत सारी एनर्जी प्रोड्यूस होती है तो वो radiation जोन से रेडिएशंस के थ्रू अगले जोन तक पहुंचती है, और third zone is convection zone. और यहाँ पे कन्वेक्शन, जैसे, अ, कन्वेक्शन, अ, अर्थ पे होता है, उसी तरह से कन्वेक्शन यहाँ पे चलता है। पहले आप अगली स्लाइड देख लीजिए, सो सब कुछ थोड़ा बेटर समझ में आएगा।
चलिए, सो ये जो एरिया आपको दिख रहा है, हमने थ्री डी कट स्लाइस दिखा रखा है सन का। So this is the core. यहाँ पे न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, that is helium, hydrogen nuclei मिलके हीलियम बनाएंगे और यहाँ पे immense amount of energy release होती है। यही एनर्जी, ये पूरा जो आपको ऑरेंज जोन दिख रहा है, this is, see, this is radiative zone. और यहाँ से radiations, electromagnetic radiations, electromagnetic radiations के तौर पे, और ये जो एनर्जी है ये कहाँ पहुंचेगी? ये पहुंचती है इस येलोइश जोन में, जिसको कहते हैं कन्वेक्टिव जोन। और यहाँ पे कन्वेक्शन स्टार्ट होता है, जो यहाँ पहुंचते ही गर्म, जो हीट है वो ऊपर की साइड गई, यहाँ पे टेम्परेचर थोड़ा कम होता है तो वापस डाउन आती है ठंडी होकर के। आई थिंक आपको दिख नहीं रहा होगा। सो, ये ऊपर गई, यहाँ पे टेम्परेचर कम होता है तो वापस नीचे आई, फिर हीटअप हुई, ऊपर गई, फिर ठंडी हुई, नीचे, और इसी तरह से अंदर की हीट ऊपर के सरफेसेस तक सन के पहुंचाने का काम करता है ये कन्वेक्टिव या कन्वेक्शन जोन। ऑलराइट, तो ये था कोर या interior, sorry not core. Sun के कोर में तीन लेयर्स आ जाती हैं, core, radiative zone and convective zone, और ये तीनों मिलके बनाती हैं द इंटीरियर। और सबसे सबसे बिल्कुल बाहर इसके जो लेयर आएगी, यानी अब इंटीरियर के बाद स्टार्ट होगा Atmosphere. सो इंटीरियर के बाहर की लेयर या Atmosphere के अंदर की लेयर, दोनों एक ही लेयर होंगे, और उसका नाम क्या है? उसका नाम है फोटोस्फेयर। क्या नाम है? फोटोस्फेयर। सो, अब हमने बात कर ली इंटीरियर की, core, radiative zone and conductive zone. अब हम बात करें अगर Atmosphere की, जैसे अर्थ का Atmosphere है, इसी तरह सन का भी Atmosphere है। ये आपको Atmosphere दिख रहा है। सन के Atmosphere में ये जो सबसे ऊपर अंदर, यानी इंटीरियर से जस्ट बाहर वाली जो लेयर है, या पूरे Atmosphere के सबसे अंदर वाली लेयर है, जैसे अर्थ के केस में ट्रोपोस्फेयर है, ओके, इसी केस में सन के केस में है फोटोस्फेयर। कौन सी लेयर है? फोटोस्फेयर। और यही लेयर है जो हमें विजिबल होती है, इसके अंदर का तो कुछ भी विजिबल होगा नहीं, सन के इंटीरियर में है। So this is the first layer which is visible. Sun's energy is released as light from here. यहीं से लाइट एमिशन स्टार्ट होता है और इसी लाइट की वजह से हमें ये सतह दिखती है। इसके बाहर अब ये जो आपको लेयर्स दिख रही हैं, एक को लोअर और एक को अपर नेम दिया गया, ये दोनों हैं क्रोमोस्फेयर। क्रोमोस्फेयर, सन का जो रेडिश कलर होता है वो इस लेयर की वजह से होता है। हम डिटेल में बाद में पढ़ेंगे जब, जब सूर्य ग्रहण होता है, एक्लिप्स, सोलर एक्लिप्स, तो जो रेडिश लाइन साइड में दिखती है वो इसी लेयर की वजह से दिखती है, so on and so forth. Okay, so photosphere सबसे पहले आएगा, उसके बाद आएगा क्रोमोस्फेयर और उसके बाद आता है कोरोना। आज वाला कोरोना नहीं, पर हाँ, it is the outer covering, आप ऐसे समझिएगा। तो ये जो भी आपको ये उड़ता उड़ता सा दिख रहा है, है ना, this is the outer atmosphere, outer layer of the atmosphere, जिसको कोरोना कहा जाता है। और ये हाईएस्ट टेम्परेचर की है, अप टू, अब ये देख लो कितना है, 10 लाख डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर तक पहुँच सकता है यहाँ पे, इतना हाई टेम्परेचर होता है। सो ये सबका ही टेम्परेचर बहुत हाई है, 6000 डिग्री सेल्सियस फोटोस्फेयर है। उसके बाद लोअर क्रोम, अ, क्रोमोस्फेयर की, अ, जो टेम्परेचर है वो थोड़ा कम होता है, लेकिन अपर क्रोमोस्फेयर फिर 10,000 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है। और कोरोना की बात करो तो 10 लाख डिग्री सेल्सियस तक ये टेम्परेचर पहुँच जाता है। और जैसे जो बिल्कुल आउटर मोस्ट लेयर की जो ये कोरोना, अ, एरिया में जो रेडिएशंस होंगी वो जैसी थोड़ी सी ठंडी होंगी वो सोलर वेव्स बन करके स्पेस में फैल जाती हैं। सो हाईएस्ट टेम्परेचर अगर आपसे पूछा जाए, वैसे तो हम सन चैप्टर पढ़ेंगे, मैं आपको बार बार बता रही हूँ, पर फिर भी क्योंकि हमने तीन चीज़ें की हैं तो हाईएस्ट टेम्परेचर वाली लेयर या आउटर मोस्ट लेयर Atmosphere की पूछी जाए तो कोरोना होगी, फिर chromosphere and then photosphere. Light emission जो होता है, जो फर्स्ट लेयर हमको दिखती है from the atmosphere inner side, तो वो फोटोस्फेयर होती है। ठीक है, तो आई होप ये बेसिक बेसिक चीज़ें आपको सन की क्लियर हो गई होंगी। सन का इंटीरियर किस चीज़ से बना हुआ है, सन का एक्सटीरियर है, and it is all gas. Core भी कोई लिक्विड चीज़ नहीं है, सन का कोर में भी कुछ लिक्विड नहीं, it is all gases. Okay, and, uh, sun के इंटीरियर में core, radiative zone and conductive zone आते हैं, Atmosphere में फोटोस्फेयर, क्रोमोस्फेयर और कोरोना आते हैं। ओके, और ये पूरा अब यहाँ पे देख लीजिए, एक मिनट, ये आपने कोर देखा था, रेडिएटिव जोन देखा था और ये कंडक्टिव जोन देखा था। अब ये देखो कंडक्टिव जोन, ये पूरा कंडक्टिव जोन ही है। अब इसके जो ऊपर वाली लेयर हो गई ये वाली, इसको बोलते हैं फोटोस्फेयर। इसके ऊपर ये जो रेडिश लेयर आ गई इसको बोलेंगे क्रोमोस्फेयर। और ये जो बाहर आपको क्रोमोस्फेयर के बाहर भी थोड़ा थोड़ा सा उड़ता उड़ता सा गैसेस दिख रहा है, that is the corona. Now there are so many other terms also involve, लेकिन वो आप भी आज के चैप्टर में नहीं पढ़ेंगे बिकॉज आज हमें पढ़ना है Insolation और Electromagnetic Radiation के बारे में। तो पहला सवाल समझ में आ गया कि एनर्जी, हमारे एनर्जी सोर्स को एनर्जी कहाँ से मिलती है, उसको मिलती है न्यूक्लियर फ्यूजन से, जो कि होता है सन के कोर में। दूसरा सवाल जो हमें एड्रेस करना है वो है ये है, how does sun's energy travel through space. अब सन के पास उसकी एनर्जी है, ठीक है, उसने बना ली, पर उसकी एनर्जी हम तक पहुँचने के लिए उसको ट्रैवल करना पड़ेगा स्पेस से, तो वो ट्रैवल करती कैसे है, और उसका आंसर है electromagnetic radiation. Yes, that is the answer. तो ये आपको दिख रही है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में दो फील्ड्स होती हैं, एक ये है इलेक्ट्रिक फील्ड जो आपको, अ, वाई एक्सिस पे दिखाई गई है, जेड एक्सिस है बेटा ये। तो ये आपको दिख रही है एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। सन से अर्थ तक जो एनर्जी आती है वो कैसे आती है? I told you it comes through radiation. वो मैंने पहले बता दिया क्या?
हाँ बता दिया था, okay. So this is an electromagnetic wave. अभी अभी हमने देखा कि सन के पास जो एनर्जी है वो कैसे भेज रहा है, कैसे ट्रांसमिट कर रहा है, थ्रू रेडिएशंस। उन रेडिएशंस का नेचर क्या है? उनका नेचर है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में दो फील्ड्स होती हैं, एक आपको दिख रही है ये इलेक्ट्रिक फील्ड और दूसरी ये दिख रही है this is a magnetic field, और ये मिलाकर के बनाते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स या रेडिएशंस। अब इसमें एक चीज़ समझिएगा, जो भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं वो क्रेस्ट और ट्रोफ से मिलके बनी हुई होती है, यानी एक चढ़ाव और एक उतार, जैसे लहरें भी होती हैं ना, चढ़ती और उतरती हैं, तो ये दो क्रेस्ट या दो ट्रोफ के बीच का जो डिस्टेंस है इसको हम कहते हैं वेवलेंथ। क्या कहते हैं? वेवलेंथ। नाउ ये पास पास है या दूर दूर हैं, इसके बेसिस पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation दो तरह की हो सकती हैं, या तो हो सकती हैं शॉर्ट वेवलेंथ या हो सकती हैं लॉन्ग वेवलेंथ। देखिए आपको जिसमें क्रेस्ट और ट्रोफ पास पास होंगे, सो इनकी दोनों के डिफरेंस छोटा हो गया, इनका दोनों का डिफरेंस बड़ा हो गया। So these are short wavelength, these are long wavelength. अब मैं ये क्यों बता रही हूँ? बिकॉज सन से जो radiation या जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेज radiation या वेव्स अर्थ तक आती हैं या कहीं भी जाती हैं, वो होती हैं शॉर्ट वेवलेंथ की। This is a very important point, ध्यान रखेंगे that they are short wavelengths. और एक लॉ भी होता है, फिजिक्स का लॉ है जो हम आगे पढ़ेंगे, जिसको Wiens Law बोलते हैं, वो ये कहता है कि कोई भी अगर ऐसी बॉडी है, वैसे वो ब्लैक बॉडी के कॉन्टेक्स्ट में दिया गया था पर बाकी बॉडीज पे भी अप्लाई करता है। सो, कोई भी ऐसी बॉडी है जो बहुत हाई टेम्परेचर की है, एक्सट्रीमली हाई टेम्परेचर, और अगर वो रेडिएशंस एमिट करती है तो उसकी जो वेवलेंथ होगी वो शॉर्ट वेवलेंथ होगी। एंड अगर कंपेरेटिवली ठंडी बॉडी है, यानी कि लेस टेम्परेचर वाली है, ठंडी नहीं मतलब कम गर्म है ना, कम गर्म बॉडी है, तो वो भी रेडिएशन एमिट जब करेगी तो वो लॉन्ग वेवलेंथ्स वाली होगी, यानी कि temperature and wavelength are inversely proportional. Inversely, temperature ज़्यादा तो शॉर्ट वेवलेंथ की radiation होंगी, टेम्परेचर कम तो लॉन्ग वेवलेंथ की radiation होंगी। आगे भी हम पढ़ेंगे Wiens Law में, अभी इतना समझ लीजिए कि सन की जो रेडिएशंस हैं वो शॉर्ट होंगी या लॉन्ग वेवलेंथ की होंगी, they will be of shorter wavelength. तो ये क्वेश्चन क्लियर होना चाहिए क्योंकि आगे हम देखेंगे कि धरती जब इन रेडिएशंस को एब्जॉर्ब करती है और वापस एमिट करती है रात को, तो वो लॉन्ग वेवलेंथ्स भेजती है। तो ऐसा क्यों होता है, ये इसका थोड़ा सा हिंट मैंने अभी दे दिया, थोड़ा बहुत मैं बाद में और समझा दूंगी। So transfer of energy sun की कैसे होती है? नंबर वन हमने बोला radiation के थ्रू होती है। इन radiation का नेचर क्या होता है? अच्छा, इन radiation को बोलते हैं Solar Radiation बोलते हैं बिकॉज ये सन से डील करता है। Anything dealing with sun is called is termed as solar, है ना। सोलर हम सन के कॉन्टेक्स्ट में यूज करते हैं। सो दीज radiation, इनका नेचर कैसा होता है? ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होती हैं। और ये किस वेवलेंथ की होती हैं? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक में भी शॉर्ट वेवलेंथ की होती है। यहाँ तक की बात समझ में आ गई ना। सन इतनी एनर्जी रेडिएट करता है जितनी डेली, जितनी हम एक साल में भी कंज्यूम नहीं कर सकते, यानी कि it is immense, it has immense energy. और ये सारी एनर्जी कैसी है? रीन्यूएबल एनर्जी है, बिकॉज ये बनती जा रही है, कंटिन्यूसली बनती जा रही है, इसलिए हम सोलर एनर्जी की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ रहे हैं ना। अभी मैंने आपको बताया था कि सन की एनर्जी का लोकेशन क्या है? द कोर, द कोर, वहीं पे न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, वहीं पे एनर्जी बनती है। इस कोर से सरफेस तक आने में करीब वन लाख फिफ्टी थाउजेंड ईयर्स लग जाते हैं सन के ऊपर। It takes one lakh fifty thousand years for this energy from the sun core to come to the solar surface. क्यों होता है ऐसा? थोड़ा सा ब्रीफ में बता देती हूँ। जितनी भी गैसेज हैं रेडिएटिव और कन्वेक्टिव जोन्स के अंदर, वो इतनी टाइटली पैक्ड हैं कि इन रेडिएशंस को, इन कन्वेक्शंस को सरफेस तक पहुंचने में बहुत टाइम लग रहा होता है, ठीक है। They are so tightly packed. डेढ़ one fifty thousand years just to reach from core to the surface. लेकिन सूरज से धरती पर आने में कितना टाइम लग रहा है? Just a little more than eight minutes, just a little more than eight minutes. तो इतनी स्ट्रॉन्ग वेव्स होती हैं जो सन से आती हैं, रेज होती हैं। So it just takes over eight minutes. Exactly कितना? मैंने बोला ओवर एट मिनट, यानी आठ मिनट से कुछ ज़्यादा। अब कितना ज़्यादा वो आप मुझे बताएंगे कि कितना टाइम लगता है सनलाइट को सन से अर्थ तक पहुंचने में। जल्दी से कमेंट करो, आपके लिए क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन है ये। और जबकि अर्थ और सन की दूरी कितनी है? It is 93 million miles approximately. 93 million miles की दूरी कुछ आठ मिनट कुछ सेकंड में तय कर लेता है, जबकि कोर से और सरफेस तक की दूरी ये तय करता है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड ईयर्स में। नाउ ये जो स्पीड है जिससे कि वो लाइट अर्थ तक पहुंच रही है, वो स्पीड क्या है? 186,000 माइल्स पर सेकेंड। कितना फास्ट, कितनी स्ट्रांग है वो रेज और कितना फास्ट ट्रैवल कर रही है वो हम इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसीलिए इसको सिर्फ इतना सा टाइम लगता है अर्थ तक पहुंचने में। तो speed of light is approximately 186,000 miles per second, per second. Alright, I hope this much is clear. अब हमारा आता है तीसरा क्वेश्चन। हमने अभी तक ये देख लिया कि सन को उसकी एनर्जी कहाँ से मिलती है, what is the source of sun's energy. हमने ये देख लिया कि वो एनर्जी अर्थ तक कैसे आती है ऑलमोस्ट वैक्यूम स्पेस के थ्रू। और अब हमारा थर्ड क्वेश्चन हम आंसर करेंगे कि किस तरह की एनर्जी सन हम तक भेजता है, यानी कि सनलाइट का एक एक जो फोटोन होता है, एक एक जो पार्टिकल होता है, उसमें कौन कौन सी लाइट्स या कौन कौन से एलिमेंट्स होते हैं। ठीक है, so let us start with answering this question. ये है पूरा electromagnetic spectrum. Now we'll be studying about the entire spectrum, यानी कि हर एक लाइट के फोटोन में पूरी जो वेवलेंथ का वेरिएशन होता है, शॉर्ट वेवलेंथ की भी कुछ लाइट होगी, एवरेज मीडियम वेवलेंथ की भी होगी और बहुत लार्ज वेवलेंथ, लॉन्ग वेवलेंथ की भी होगी। इस पूरे से एक स्पेक्ट्रम बना हुआ होता है और जो हमारे पास धरती पे लाइट आती है वो सिर्फ विजिबल लाइट नहीं होती जिसमें सात रंग होते हैं, जैसे कि हम इंद्रधनुष के सात रंग बोलते हैं, वो सनलाइट की स्कैटरिंग से बनते हैं, सबको पता है जब धूप और पानी की बूंदें होंगी तो लाइट स्कैटर हो जाती है। तो क्या सनलाइट में सिर्फ वो विजिबल लाइट है? नो, सनलाइट में उससे विजिबल लाइट से शॉर्टर वेवलेंथ की भी लाइट है, विजिबल लाइट से लॉन्गर वेवलेंथ की भी लाइट है, और कुछ लाइट तो ऐसी जो हमें दिखती नहीं है, लॉन्गर वेवलेंथ वाली लाइट, ठीक है। तो अब हम वो सारे देखेंगे। तो ये है वो पूरा स्पेक्ट्रम। अब यहाँ पहले देखिए, ये आपको दिख रही हैं शॉर्टर वेवलेंथ और जैसे जैसे राइट साइड की तरफ मूव कर रही हैं ये लॉन्ग वेवलेंथ होती जा रही हैं। और यहाँ आप देख सकते होगे ये सेवन कलर्स है ना, ये वायलेट से शुरू होके और रेड तक जा रहे हैं। और कौन कौन से कलर्स होते हैं इसमें? विबग्योर से हम बोलते हैं ना, विबग्योर एक छोटा सा निमोनिक होता है जो हमने बचपन में सीखा था इंद्रधनुष के सात रंग याद करने के लिए या लाइट के सेवन कलर्स याद करने के लिए, विजिबल लाइट के। Violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, ये सेवन कलर्स आते हैं सिर्फ इस एरिया में, इस पूरे स्पेक्ट्रम के, यानी इतना बड़ा ये स्पेक्ट्रम है और उसका सिर्फ ये इतना सा एरिया है जो ये सात रंग लिए हुए है और इसको हम बोलते हैं विजिबल लाइट। अगर हमारे पास हंड्रेड परसेंट जो भी लाइट आ रही है सन की, सन की बहुत सारी लाइट है, उसका थोड़ा सा हिस्सा, बहुत थोड़ा सा हिस्सा अभी हम देखेंगे, वन बिलियन का सिर्फ टू पार्ट हमारे पास पहुंचता है अर्थ के पास, तो उसका, उसको अगर हम हंड्रेड परसेंट मान के चलें जो भी कुछ हमारे पास आ रहा है, तो उसका ऑलमोस्ट फोर्टी थ्री परसेंट या फोर्टी फोर लिखा हुआ है, फोर्टी थ्री परसेंट ही विजिबल लाइट होती है। यानी इस पूरे हंड्रेड परसेंट का जो अर्थ रिसीव कर रही है उसका फोर्टी थ्री परसेंट होती है विजिबल लाइट, उसका अप्रॉक्सीमेटली सेवन परसेंट होती है अल्ट्रावायलेट radiation. अल्ट्रावायलेट जो कि ओजोन लेयर उसको अब्जॉर्ब कर रही थी, याद आया, ninety seven to ninety nine percent ozone layer में ये अब्जॉर्ब हो जाती है। अल्ट्रावायलेट radiation देखो वायलेट के पहले आ रहा है, वायलेट से रेड पे जब आप मूव करोगे तो यहाँ देखो कुछ नंबर लिखे हुए हैं four hundred, five hundred, six hundred, seven hundred, seven fifty nanometre. ये क्या है? ये वेवलेंथ का मेजरमेंट है। So four hundred of course is short wavelength, this is longer wavelength. तो अल्ट्रावायलेट इस वायलेट के भी लेफ्ट में है, यानी और शॉर्ट होगी, है ना। सो अल्ट्रावायलेट, उसके बाद आप देखो x ray, gamma ray. X ray gamma ray कौन एब्जॉर्ब करता है, कौन सी लेयर एब्जॉर्ब करती है? आयोनोस्फेयर। आयोनोस्फेयर हमने पढ़ा था, ionosphere basically in high frequency, हमने बोला था हाई फ्रीक्वेंसी रेडिएशंस के वजह से uh, को जो एब्जॉर्ब करती है वो आयोनोस्फेयर बना ही इस वजह से है, क्योंकि आयन फॉर्मेशन कर देती है ये हाई फ्रीक्वेंसी। तो जो भी वेवलेंथ शॉर्ट वेवलेंथ, जो भी रेज radiation शॉर्ट वेवलेंथ वाली होती है वो हाई फ्रीक्वेंसी वाली होती है। इन दोनों का रिलेशनशिप अब आपको समझना पड़ेगा, फिर हम आगे Electromagnetic spectrum को समझने पे जाएंगे। अब देखिए, एक है ये शॉर्ट वेवलेंथ, अगर हम इससे कंपेयर करें, ये है लॉन्ग वेवलेंथ, ये वेवलेंथ और ये वेवलेंथ। ऑफ कोर्स आपको समझ में आ गया ये शॉर्ट है और आपको समझ में आ गया ये लॉन्ग है। लेकिन मैंने बोला शॉर्ट वेवलेंथ वाली रेडिएशंस की एनर्जी या फ्रीक्वेंसी हाई रहती है। फ्रीक्वेंसी मतलब कितनी जल्दी जल्दी ये रिपीट करेंगी खुद को। बिल्कुल सिंपल शब्दों में मैं समझा रही हूँ। यहाँ इनका रिपीटेशन बहुत देर बाद आएगा। अगर मैं एक स्टैंडर्ड ले लूँ तो यहाँ तक में एक दो तीन चार तीन चार रिपीटेशन हो गए, जबकि यहाँ तो एक रिपीटेशन ही खत्म हुआ है। तो फ्रीक्वेंसी या ना, यानी कि किसी भी चीज़ के होने की बार बार जो टेंडेंसी होती है वो इनमें ज़्यादा होगी, इनमें ज़्यादा होगी, यहीं ज़्यादा होगी, बिकॉज ये वेवलेंथ छोटी है तो बार बार ये वेव्स उठती हैं। So wavelength and frequency are inversely proportional. जिस भी radiation की वेवलेंथ ज़्यादा होगी उसकी फ्रीक्वेंसी लो होगी, और फ्रीक्वेंसी लो होना मतलब उसकी एनर्जी भी लो होगी। फ्रीक्वेंसी और एनर्जी साथ में चलते हैं। जो जितना जल्दी फ्रीक्वेंट फ्रीक्वेंट काम करेगा उसकी बॉडी की एनर्जी ज़्यादा होती है ना। हाँ, जो इंसान जल्दी जल्दी बोलता है वो फुल ऑफ एनर्जी से बोलेगा, वो ऐसे ढीला इंसान कोई भी जल्दी नहीं बोल सकता। एग्जैक्टली। सो आपको ये दो तीन चीज़ें याद रखनी है, wavelength, then frequency and energy. Wavelength जितनी लंबी होगी, लॉन्ग होगी, फ्रीक्वेंसी उतनी शॉर्ट होगी, एनर्जी उतनी लो होगी। ओके, सो जब हम बात करते हैं अल्ट्रावायलेट या फिर एक्सरे या गामा रेज की, तो ये x ray gamma ray particularly, x ray और gamma rays particularly short wavelength वाली, हाई फ्रीक्वेंसी और हाई एनर्जी वाली होती हैं, ठीक है। और इस वजह से ये आयनाइजेशन करवाती है और आयनोस्फीयर में आयंस मौजूद होते हैं बहुत सारे, और अधिकतर ये वहीं पे यूटिलाइज भी हो जाती हैं। फिर आती है अल्ट्रावायलेट radiation, जो थोड़ी सी ज़्यादा इंक्रीजिंग वेवलेंथ वाली होती है, पर फ्रीक्वेंसी थोड़ी कम हो गई, एनर्जी थोड़ी कम हो गई। ये अधिकतर ओजोन लेयर में एब्जॉर्ब हो जाती है। फिर आती है विजिबल लाइट, जो पहुंचती है हम तक। उस विजिबल लाइट में सेवन कलर्स होते हैं। लो वेवलेंथ से हाई वेवलेंथ की तरफ चले तो विबग्योर, ओके। वायलेट की वेवलेंथ छोटी होगी, रेड की लंबी होगी, लेकिन वायलेट की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी, एनर्जी ज़्यादा होगी, रेड की कम होगी। अब रेड के आगे, रेड के आगे जो आएगा वो है इंफ्रारेड। इंफ्रारेड यानी कि now they are long wavelengths, है ना, और ये हमें नेकेड आइज से नहीं दिखती हैं। आपने कभी देखा होगा कि रात के समय बहुत सारे जो जैसे नेशनल ज्योग्राफिक पे, डिस्कवरी पे एनिमल्स को रिकॉर्ड करने के लिए कैमरास बनाए जाते हैं, और उनमें आपने सुना होगा इंफ्रारेड कैमरास हैं जो रात में भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, है ना। सो ये लॉन्ग वेवलेंथ पे फंक्शन करते हैं। बहुत सी ऐसी सैटेलाइट्स होती हैं जो कि स्पेस में घूम रही होती हैं, और उनमें भी आईआर यानी इंफ्रारेड रेज का इस्तेमाल किया जाता है, वेवलेंथ्स का इस्तेमाल किया जाता है, ताकि वो Atmosphere के सारे लेयर्स के अंदर, धरती के भी अंदर तक देख सकें और डेटा निकाल सकें, ठीक है। तो इंफ्रारेड रेज आती हैं रेड के आगे, फिर माइक्रोवेव्स, रेडियो वेव्स, ये सारी होती हैं। तो अभी तक मैंने आपको सारा कॉन्सेप्ट समझाया, वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी, एनर्जी का क्या होती है long short wavelength, how they are associated with energy, frequency etcetera. अब फटाफट से इनका ब्रेकअप देख लो। जो हमारे पास 100% लाइट आ रही है, जितनी भी लाइट हमारे पास आ रही है, अगर हम उसको 100% लेके चलें तो 43% विजिबल स्पेक्ट्रम में आती है। उसके अलावा जो पूरा स्पेक्ट्रम है वो इनविजिबल है, हमारी नेकेड आइज से हम नहीं देख सकते। सो, उसका 7% आ जाता है यूवी यानी अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस में, 49% आ जाता है इंफ्रारेड में, 49% नियर इंफ्रारेड के अंदर आ जाता है। रिमेनिंग जो 1% है उसमें gamma ray, x ray, radio waves etcetera ये सब कुछ शामिल होती हैं। Okay, and I told you this much is the visible part, बाकी सब इज नॉट विजिबल। और यही सब यहाँ पे लिखा हुआ है कि सन जो एमिट करता है radiation वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फॉर्म में करता है और 43% उसका विजिबल पार्ट में होता है स्पेक्ट्रम के, और जो एक बहुत बड़ा बल्क है वो नियर इंफ्रारेड और इंफ्रारेड यानी 49% वहाँ चला जाता है, अल्ट्रावायलेट सेक्शन में 7% आता है और रिमेनिंग 1% जो है वो x ray, gamma waves, radio waves इन सब में होता है। ऑल राइट, चलिए, सो इस क्वेश्चन का आंसर भी मिल गया कि जो सनलाइट हमारे पास आती है उसमें होता क्या क्या, what are the components of it. अब आते हैं हमारे आखिरी सवाल पे, what happens when sun's energy reaches us. Sun ने एनर्जी बना ली, सन ने एनर्जी भेज दी, उस एनर्जी में क्या क्या है हमने देख लिया। अब हम करेंगे क्या उस एनर्जी का, अर्थ कैसे रिएक्ट करती है जब वो एनर्जी उसके पास पहुंचती है, अब ये देखते हैं। और इससे पहले ये समझिए कि सन तो इमेंस एनर्जी बना रहा है, उसका सिर्फ थोड़ा ही हिस्सा हम तक पहुंच रहा है, और जो वो हिस्सा हम तक पहुंच रहा है उसको हम कहते हैं insolation. यस, insolation, जो कि आपने टॉपिक जो हेडिंग थी आज की उसमें भी देखा। तो insolation is incoming solar radiation. Solar radiation तो बहुत बन रहा है, है ना, एक्सेस में बन रहा है हमने देखा, लेकिन वो सारा का सारा धरती पे नहीं आ रहा है। ऐसा हो रहा होता तो, तो भी लाइफ पॉसिबल नहीं थी। तो इनकमिंग Solar Radiation में से ही निकाल के वर्ड लिया गया है insolation, insolation. तो वो radiation सन का जो अर्थ तक पहुंचता है सिर्फ उस हिस्से को insolation कहा जाता है। दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया। radiation क्या है? radiation वो एनर्जी जो सन एमिट कर रहा है तो वो तो बहुत ज़्यादा होगी, लेकिन उसका छोटा सा हिस्सा, एक टाइनी, अ, पार्ट जो अर्थ तक पहुंचता है, जो हम रिसीव करते हैं, उसको हम कहते हैं insolation. ऑलराइट, चलिए, सो Tiny portion of solar radiation is received by the earth, हमें सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा मिलता है और ये टाइनी पोर्शन कितना है? Only 2 units out of a billion, यानी ten to power nine units, एक बिलियन यूनिट्स में से सिर्फ 2 यूनिट अर्थ तक पहुंचते हैं और वो जो अर्थ तक पहुंच रहे होते हैं उसको हम कहते हैं इनकमिंग Solar Radiation और शॉर्ट में उसको कह दिया जाता है Insolation. ऑलराइट, ये वर्ड यहाँ से निकला है। अब ये जो वर्ड है Insolation, ये एक लैटिन वर्ड से डिराइव हुआ था और इसका मतलब होता है इंसो, मतलब जो वर्ड था जिससे डिराइव हुआ है that word was insolatio या इंसोलेयर, इसका मतलब होता है टू एक्सपोज टू सन। तो अर्थ कितना एक्सपोज्ड है सन की एनर्जी से, यानी कि सन की कितनी एनर्जी अर्थ तक आती है। Okay, like that. So insolation is proportion, important है ना, proportion of solar radiation received और intercepted by earth. I hope this is clear. अब हम देखते हैं जब Insolation आ रहा है, हमें रिसीव हो रहा है, तो अब हम क्या कर रहे हैं उसका। बहुत सी एक्टिविटीज होंगी जो कि अर्थ के Atmosphere में परफॉर्म होंगी, हम थोड़ी थोड़ी तो पहले पढ़ चुके हैं और इनको डिटेल में हम पढ़ेंगे हीट बजट में। ठीक है, हीट बजट जैसे हमारा फाइनेंशियल बजट होता है, कितने रुपए आए, कितने खर्च हुए, नेट कितना बचा, इसी तरह से अर्थ का हीट बजट होता है, कितना radiation आया, कितना यूज हुआ, कितना बाहर भेज दिया वापस और नेट कितना बचा। सो ये हीट, अ, बजट जो है अर्थ का वो हम सेपरेटली पढ़ेंगे, तब और डिटेल में इन चीज़ों में जाएंगे। अभी सिर्फ सरफेस स्टडी कर रहे हैं। सो, क्या होता है जब सन की एनर्जी पहुंचती है, कुछ एनर्जी जो है वो डायरेक्टली अब्जॉर्ब कर ली जाएगी। Atmosphere भी है हमारा, तो वो Atmosphere एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेगा। कुछ एनर्जी को वापस जो उस Atmosphere में पार्टिकल्स हैं वो रिफ्लेक्ट कर देंगे। कहाँ लिखा हुआ है, where am I marking? I don't think so I have written, okay I have written here. So जब Solar Radiation अर्थ पे पहुंचता है तो उसमें से कुछ हिस्सा तो रिफ्लेक्ट बैक हो जाता है, यानी 30%, हमारे पास अगर 100% radiation आ रहा है, Insolation आ रहा है, तो उसका लगभग 30% हम वापस रिफ्लेक्ट कर देते हैं, हमारा Atmosphere रिफ्लेक्ट कर देता है या फिर स्कैटर कर, कर देता है बाहर वापस, और 70% हम अब्जॉर्ब करते हैं और इसी 70% को अलग-अलग तरह से फिर हम यूटिलाइज करते हैं। इसमें भी फर्दर देखेंगे, 70% एब्जॉर्ब तो कर लिया, इसमें से भी कुछ हम वापस बाहर भेजेंगे, पर हमारे Atmosphere की ग्रीन हाउस गैसेस उनको ट्रैप कर लेंगी, तो हमारा जो पूरा काम चल रहा है वो 70% of the 2 units of the 1 billion incoming units है ना, ये सारी चीज़ ध्यान रखिएगा। सो, अब कैसे ये 30% रिफ्लेक्ट होता है ये एक बार देख लीजिए। ये देखो, अगर हम उन दो यूनिट्स को 100%, हमारे लिए तो वही 100% radiation है, जब वो धरती पे आ रहे हैं तो पहले देखते हैं 30% लॉस कैसे हो रहा है, है ना। 5% तो डायरेक्टली स्कैटर बैक हो जाता है। जो Atmosphere में छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, डस्ट पार्टिकल्स हो सकते हैं, एरोसोल्स हो सकते हैं, वो सीधे बाहर स्कैटर कर देते हैं छोटे डस्ट पार्टिकल्स। उसके बाद जो लाइट बची वो और नीचे आई, radiation नीचे आए, नीचे ट्रोपोस्फेयर में क्लाउड्स होते हैं, पढ़े थे हमने।
क्लाउड्स अप्रॉक्सीमेटली 20% radiation को रिफ्लेक्ट बैक कर देंगे। क्लाउड्स क्यों रिफ्लेक्ट कर, रिफ्लेक्ट कर देते हैं, क्यों वापस भेज देते हैं? क्योंकि क्लाउड्स के अंदर होते हैं माइन्यूट आइस क्रिस्टल्स, है ना। कंडेंसेशन की वजह से क्लाउड बनते हैं, तो इतने ठंडे होते हैं, पानी कंडेंस होता है, माइन्यूट आइस क्रिस्टल्स बन जाते हैं इतनी ऊंचाई पे, और आइस की प्रॉपर्टी होती है वो शाइनी सरफेस होता है, हार्ड होता है, तो वो लाइट को रिफ्लेक्ट करते हैं। फिर रिमेनिंग जब नीचे आए तो देखो यहाँ पे 20% radiation एब्जॉर्ब भी हो रहा है क्लाउड्स और Atmosphere के थ्रू, और बाकी आ, नीचे जो आ रहा है लैंड और सरफेस भी इसको एब्जॉर्ब कर रहे हैं। देखो यहाँ से एब्जॉर्ब कर रहे हैं, एब्जॉर्प्शन की साइकिल यहाँ दिखा रखी है। तो पहले ऐसा समझ लो सीधे 50% जो कहीं भी रिफ्लेक्ट नहीं हुआ, एब्जॉर्ब नहीं हुआ, वो धरती तक पहुंच गया, तो 50% तो एब्जॉर्ब हो गया लैंड सरफेस पे या सी पे। ओके, इस 50% का भी 5% वापस रिफ्लेक्ट हो जाएगा हाथों हाथ, हाथों हाथ। यानी ये सब जो रिफ्लेक्ट होके जा रहे हैं ये सब शॉर्ट वेवलेंथ वाले ही हैं जो सन ने भेजे थे, as it is short wavelength वाले रिफ्लेक्ट हो रहे हैं। ऑलराइट, सो सन से 100% radiation आया, सबसे ऊपर से थोड़ी बहुत स्कैटरिंग होकर के 5% चला गया, नीचे आया क्लाउड से रिफ्लेक्ट होकर 20% चला गया, 20% क्लाउड्स ने, वाटर वेपर्स ने, ग्रीन हाउस गैसेस ने, सबने एब्जॉर्ब भी कर लिया, ठीक है। उसके बाद नीचे पहुंचा 50% तक, उस 50% से में, में से भी 5% सीधे वाटर सरफेस या लैंड सरफेस ने रिफ्लेक्ट कर दिया। इस तरह से अप्रॉक्सीमेटली 30% हाथों हाथ लूज हो जाता है रिफ्लेक्शन। और अब ये देखो ये 20% यहाँ एब्जॉर्ब हुआ है Atmosphere में और 50% सरफेस पे एब्जॉर्ब हुआ है, तो 70% एब्जॉर्ब हो जाता है, ठीक है। चलिए, and this is what is written over here. आगे चलते हैं। अब ये जब radiation एब्जॉर्ब होते हैं, ये जो 70% एब्जॉर्ब हुआ है ना, अब इसका क्या होगा? ये तो लाइट एनर्जी के फॉर्म में आया था, radiation के फॉर्म में, अब ये कन्वर्ट होता है हीट में। ओके, हीट में कन्वर्ट होता है और सारे लाइफ प्रोसेसेस चालू होते हैं। और ये जो डिफरेंशियल हीटिंग होगी वो अभी हम पढ़ेंगे आगे सारी चीज़ें, उसकी वजह से क्लाइमेट में सारे चेंजेस शुरू होते हैं। So when the radiation is absorbed by a substance, जब radiation आएंगे तो एटम्स का मूवमेंट होगा। radiation लिया है, एनर्जी थी उन radiation में, radiation आते ही एटम्स मूव होते हैं, एटम्स मूव होते हैं तो ये जो काइनेटिक एनर्जी है ये हीट एनर्जी में कन्वर्ट होती है और इससे हीट प्रोड्यूस होती है। ओके, और जो हीट है वो क्या करेगी, वो temperature of the crust, surface water, lower atmosphere, इन सब में टेम्परेचर रेगुलेशन वाला सारा काम चालू हो जाता है। चलिए, अब ये तो हो गया कि भाई एब्जॉर्ब भी हो गई हीट, या जो radiation थी रिफ्लेक्ट भी हो गई। अब आपने देखा होगा कि कई जगह पे आ, कुछ स्कैटर कर रहे हैं, कुछ कुछ पार्टिकल्स हैं जो कि एब्जॉर्ब कर रहे हैं, कुछ रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। अब ये अलग अलग जो सरफेसेस होते हैं वो अलग अलग तरह से बिहेव करते हैं एब्जॉर्प्शन और रिफ्लेक्शन के केस में। So different surfaces vary in absorption and reflection. क्यों होता है कि क्लाउड्स 20% या क्लाउड्स और गैसेस वगैरह मिलके 20% रिसीव कर ले रही हैं, या फिर जो ज़मीन है वो ज़्यादा एब्जॉर्ब कर रही है, या फिर अगर कहीं पे आइस होती है तो कम लाइट एब्जॉर्ब होती है, रिफ्लेक्ट हो जाती है, क्लाउड्स भी इसीलिए रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। तो ऐसा क्यों होता है, जल्दी से पहले वो समझते हैं। सो, हर सरफेस जो अर्थ का है या तो वो, वो एब्जॉर्ब या रिफ्लेक्ट करेगा एनर्जी को अलग अलग वेरिंग डिग्रीज पे, डिपेंड करेगा सरफेस के कलर और टेक्सचर पे। दो चीज़ें आपने कभी देखा है, गर्मी में हम ब्लैक कलर के कपड़े अवॉइड करते हैं, डार्क कलर के कपड़े अवॉइड करते हैं। क्यों? क्योंकि डार्क कलर के कपड़े ज़्यादा एनर्जी या हीट को एब्जॉर्ब करते हैं, है ना, हमको पता है, इसलिए गर्मियों में कूल कलर्स पहने जाते हैं, है ना, cool colours. So why? Because they do not absorb as much as energy as the dark clothes will. Same concept यहाँ पे होता है कि कुछ सर्फेसेस का कलर और टेक्सचर होता है। ऊन हम नहीं पहनते गर्मियों में, है ना, कॉटन हम पहनते हैं। सो ये डिफरेंसेस अर्थ के लिए भी आ रहे हैं। डार्क कलर्ड ऑब्जेक्ट्स जो होंगे वो एब्जॉर्ब ज़्यादा करेंगे विजिबल radiation को, लाइट कलर्ड कम करेंगे। शाइनी और स्मूथ ऑब्जेक्ट्स जो होंगे वो जल्दी रिफ्लेक्ट करेंगे, जैसे आइस है, शाइनी है, स्मूथ है, तो वो जल्दी से रिफ्लेक्ट कर देगी लाइट को, जबकि जो रफ और डल सरफेसेस होंगे जैसे मिट्टी है वो एब्जॉर्ब कर लेंगे। और ये जो डिफरेंसेस है रिफ्लेक्शन में कि एक एरिया में रिफ्लेक्शन ज़्यादा हो रहा है, एक एरिया में एब्जॉर्प्शन ज़्यादा हो रहा है, इसी की वजह से क्लाइमेट चेंजेस स्टार्ट होते हैं, टेम्परेचर और क्लाइमेट के अंदर चेंजेस। नाउ एक कंसेप्ट आता है Albedo. ये एक टर्म है जो कि साइंटिस्ट देते हैं, Albedo. ये होता क्या है? हमने देखा कि बहुत से सरफेसेस होते हैं जो एब्जॉर्प्शन करते हैं, बहुत से रिफ्लेक्ट कर देते हैं, अलग अलग लेवल्स पे रिफ्लेक्ट करते हैं। तो क्या परसेंटेज Solar Radiation का कोई एक सरफेस या एक ऑब्जेक्ट रिफ्लेक्ट कर रहा है शॉर्ट वेवलेंथ का ही, है ना, उस परसेंटेज को कहा जाता है Albedo. जैसे कि हम आइस की बात करें तो एब्जॉर्ब ज़्यादा नहीं करेगी, रिफ्लेक्ट ज़्यादा करेगी, तो इसका Albedo भी ज़्यादा होगा। अगर हम बात करें एकदम रफ सरफेस की मिट्टी हो जहाँ पे, तो वो ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगी, तो उसका Albedo कम होगा। ठीक है, तो Albedo क्या है? Albedo एक टर्म है, एक कॉन्सेप्ट है जो कि ये बताता है कि percentage of solar radiation reflected back, percentage of solar radiation reflected back into space by an object और सरफेस, और शॉर्ट वेवलेंथ में ही ये होता है। ऐसा नहीं कि दिन में तो एब्जॉर्ब कर ली धरती ने और रात में जब वो रिफ्लेक्ट कर रही है लॉन्ग वेवलेंथ तो उसको Albedo बोले। नो, जो शॉर्ट वेवलेंथ आपने आप किसी ऑब्जेक्ट ने एब्जॉर्ब किया या सॉरी रिसीव किया, उसी को अगर रिफ्लेक्ट कर देता है तो कितने परसेंटेज में रिफ्लेक्ट करता है उसको Albedo कहा जाता है। अगर कोई परफेक्टली ब्लैक सरफेस है, कंप्लीटली परफेक्टली ब्लैक, तो वो पूरा एब्जॉर्ब कर लेगा radiation को, रिफ्लेक्ट बिल्कुल नहीं करेगा, तो Albedo हो जाएगा जीरो। अगर कोई पिच परफेक्ट वाइट सरफेस है तो वो हंड्रेड परसेंट यानी पूरा का पूरा रिफ्लेक्ट कर देगा, तो Albedo हो जाएगा वन।
मैक्सिमम Albedo वैल्यू जो होती है वो वन होती है। सो ये एक रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट है, Albedo is a reflection coefficient, और ये बताता है कि कितने परसेंट रिफ्लेक्शन हो रहा है। ओके, और इसकी वैल्यू लेस देन वन ही होगी। परफेक्ट रिफ्लेक्शन में वन और थोड़ा भी एब्जॉर्प्शन हो रहा है तो लेस देन वन होती जाएगी। एग्जाम्पल मैंने आपको समझा ही दिया कि लैंड एंड ओशन देख लीजिए, जैसे उनका लो Albedo होता है। लो Albedo मतलब वो पॉइंट वन से पॉइंट फोर ही टिपिकली रिफ्लेक्ट करते हैं, एब्जॉर्ब ज़्यादा करते हैं। लो Albedo मतलब लो रिफ्लेक्शन, ठीक है। और स्नो की बात करें तो हाई Albedo होता है, पॉइंट सेवन टू पॉइंट नाइन इनका Albedo होता है, यानी सेवेंटी परसेंट से नाइन्टी परसेंट तक रिफ्लेक्शन हो सकता है, फोर्टी टू नाइन्टी भी हो सकता है, डिपेंड करता है स्नो की क्वालिटी पे भी। अर्थ का जो एवरेज Albedo है, यानी कि ऑन एन एवरेज अर्थ कितना रिफ्लेक्ट करती है, कितना करती है, थर्टी परसेंट करती थी, तो point three is the average albedo of earth, ठीक है। चलिए अब हम आ जाते हैं एक और कॉन्सेप्ट, ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट हैं जो सब Insolation और radiation से रिलेटेड हैं। कॉन्सेप्ट क्लैरिटी बहुत जरूरी है, इसलिए सब मैंने यहाँ डाल दी है। Long wave radiation from earth. अब देखो जो सन से radiation आ रहा था वो शॉर्ट वेव का था, अब बहुत सेवेंटी परसेंट एब्जॉर्प्शन हो चुका है अर्थ के सरफेस में। क्या ये सारा एब्जॉर्प्शन एज इट इज रखा रहता है? नहीं। जब रात होती है, जब सन का radiation बंद हो जाता है और टाइम थोड़ा निकल गुजरता है, तो अर्थ वापस से रिफ्लेक्ट करना शुरू होती है, रेडिएट करना शुरू होती है। रिफ्लेक्ट नहीं बोलूंगी मैं इसको, रेडिएट करना शुरू होती है। और अब जब ये रेडिएट कर रही है एनर्जी को, तो ये लॉन्ग वेवलेंथ की रेडिएशंस प्रोड्यूस करती है। ओके, अब क्यों सन से आने वाली radiation शॉर्ट वेवलेंथ है और अर्थ से निकलने वाली radiation लॉन्ग वेवलेंथ है, ये क्वेश्चन है जिसका आंसर हमें यहाँ देना है, ठीक है। मैंने थोड़ा सा हिंट आपको पहले भी दिया था वीन्स लॉ के अंदर। अर्थ एब्जॉर्ब करती है शॉर्ट वेवलेंथ को डे टाइम में और रिफ्लेक्ट बैक करती है हीट को स्पेस में लॉन्ग वेव radiation के तौर पे, और मोस्टली ये लॉन्ग वेव radiation होते हैं infrared radiations. Okay, infrared radiation के तौर पे रात में रिफ्लेक्ट करेगी स्पेस के अंदर। अब ये लॉन्ग क्यों होते हैं, तो वही थ्योरी पे हम आ जाते हैं कि सन का टेम्परेचर बहुत हाई है, बहुत हाई टेम्परेचर वाली बॉडी जब भी radiation निकालेगी वो शॉर्टर वेवलेंथ वाले, हाई फ्रीक्वेंसी हाई एनर्जी वाले होंगे। और जो कंपेरेटिवली ठंडी बॉडी है जैसे कि अर्थ है, अर्थ का टेम्परेचर सन जितना नहीं हो सकता, तो अर्थ के जो रेडिएशंस हैं, क्योंकि अर्थ का टेम्परेचर कम है, इसके जो radiation होंगे वो longer wavelength, less frequency, less energy वाले होंगे। ओके, और जो हमारी Atmosphere है उसकी प्रॉपर्टी है कि वो शॉर्ट वेवलेंथ वाली रेज को तो अंदर ईजिली आने देता है, लेकिन लॉन्ग वेवलेंथ को ट्रैप कर लेता है। हमारी ग्रीन हाउस गैसेस जो हैं पर्टिकुलरली, तो ये जब लॉन्ग वेवलेंथ जा रही होती हैं बाहर Atmosphere में, जो ग्रीन हाउस गैसेज है वो उसको ट्रैप कर लेती है और इसी से टेम्परेचर बढ़ता है Atmosphere का। ये फिनोमिनन यहाँ पे समझाया हुआ है।
और इसी को कहते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट और it results into global warming. Earth radiate करती है एनर्जी एट वेवलेंथ जो कि मच लॉन्गर होते हैं than the sun because it is colder than the sun. और ये जो रेडिए-, लॉन्ग वेव रेडिएशंस होती हैं, ऐसा नहीं है कि सारी ट्रैप हो जाएंगी, कुछ निकल जाती हैं और Atmosphere इतना ईजिली आने जाने नहीं देता लॉन्ग रेडिएशंस को। शॉर्ट वेव रेडिएशंस को तो बहुत ईजिली आने देता है, लेकिन लॉन्ग वेव्स के साथ थोड़ी सी टसल करता है, तो कुछ निकल जाती है, कुछ वापस से अंदर ही रिफ्लेक्ट हो जाती है और अंदर ही घूमती रहती है और वो टेम्परेचर बढ़ा देती है। So, uh, some of these long wave radiations are absorb by green house gases, जो कि फर्दर उसको एनर्जी के तौर पे सारे डायरेक्शंस में फैला देती है, नीचे भी ऊपर भी। देखिए यहाँ पे ये सन की शॉर्ट वेव रेडिएशंस आ रही थी, कुछ रिफ्लेक्ट हो गई, फिर रात में अर्थ ने यहाँ से लॉन्ग वेव रेडिएशंस भेजी जो कि वापस Atmosphere से टकरा के वापस काफ़ी सारी नीचे आ रही है, कुछ निकल भी जाएंगी बाहर और कुछ वापस आ जाती हैं। ऑलराइट, then अब हम लास्टली आ जाते हैं ऐसा, ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है कि जो ज़्यादा हॉट बॉडी है वो लोअर फ्रीक्वेंसी, लोअर वेवलेंथ वाली रेडिएशंस भेजेगी, या फिर वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी और एनर्जी इनका आपस में क्या कोरिलेशन होता है, टेम्परेचर का एटसेट्रा, ये सब पढ़ने के लिए कुछ एक लॉज दी गई हैं। ये लॉज वैसे तो साइंटिफिक लॉज हैं, पर क्योंकि geography is also, is also a science, so यहाँ पे भी अप्लाई होती हैं। तो हम दो तीन लॉज जो इंपॉर्टेंट है वो आपको पता होनी चाहिए, जैसे कि वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ, जिसका जिक्र मैंने दो बार कर दिया लेक्चर में। वीन्स लॉ क्या बोलती है? Wavelength of maximum intensity of emission of radiation is inversely proportional to absolute temperature of radiating body. यानी कि जो भी रेडिएटिंग बॉडी है अगर वो रेडिएशंस निकाल रही है मैक्सिमम इंटेंसिटी, है ना, बिल्कुल एकदम फुल इंटेंसिटी से radiation निकाल रही है, उसमें से आ रहे हैं, तो उसकी जो वेवलेंथ होगी वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी टेम्परेचर के, यानी कि टेम्परेचर अगर बहुत ज़्यादा है तो वेवलेंथ कम होगी और टेम्परेचर कम है तो वेवलेंथ ज़्यादा होगी, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी। ठीक है, तो ये था वीन्स डिस्प्लेसमेंट। फिर आता है Stefan Boltzmann law. Stefan Boltzmann law relation establish करता है इंटेंसिटी ऑफ radiation और एब्सोल्यूट टेम्परेचर के बीच में। Intensity of radiation is proportional to four, fourth power of absolute temperature. जो भी कोई रेडिएटिंग बॉडी है जो कि रेडिएशंस निकाल रही है, उसका जो radiation निकलने की जो इंटेंसिटी है, यानी कि एनर्जी है ना, इंटेंसिटी जो है वो इंटेंसिटी प्रोपोर्शनल होगी टेम्परेचर की फोर्थ पावर से। ये कौन सी लॉ कहती है? स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ कहती है। तो हमें ये समझ में आया कि जितना ज़्यादा गर्म बॉडी होगी उतनी ही ज़्यादा इंटेंसिटी वाली radiation वो भेजेगी। ठीक है, फिर तीसरा आता है Planck's law. Planck's law establish करता है relationship between energy content and frequency. और प्लैंक्स लॉ ये बोलती है कि अगर कोई Electromagnetic Radiation में पार्टिकल्स जो होते हैं उनका एनर्जी कंटेंट जो है, यानी कितनी एनर्जी होगी उस पार्टिकल में, वो प्रोपोर्शनल होती है किससे? फ्रीक्वेंसी से। Content of each quantum is proportional to the frequency, यानी जितनी ज़्यादा एनर्जी उतनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी, और ज़्यादा फ्रीक्वेंसी का मतलब शॉर्ट वेवलेंथ, ठीक है। तो यहाँ पे वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ ने बोला टेम्परेचर अगर ज़्यादा है तो वेवलेंथ कम हो जाएगी, यानी हाई टेम्परेचर तो लो वेवलेंथ, जैसे कि सन के केस में होता है। स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ ने बोला कि भाई जो इंटेंसिटी है radiation की वो प्रोपोर्शनल है फोर पावर ऑफ टेम्परेचर से, और प्लैंक्स लॉ ने ये बोला कि जो एनर्जी है वो प्रोपोर्शनल है फ्रीक्वेंसी से। अब इनके फॉर्मूले नहीं लिख रही हूँ मैं, मैं जनरल इन लॉ को समझा रही हूँ, बिकॉज यहाँ हमें सिर्फ इतना समझने की ज़रूरत है। और इसीलिए जो शॉर्ट वेवलेंथ वाली रेडिएशंस होती है उनकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा, उनमें एनर्जी भी ज़्यादा, ये हमने शुरू में ही देख लिया था। सो, इसके साथ आज की क्लास करते हैं ख़त्म। अब Insolation ख़त्म नहीं हुआ है, एक और क्लास Insolation पे हम पढ़ेंगे और हम देखेंगे कि कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि Insolation को अफेक्ट करते हैं। हर जगह सेम Insolation नहीं होता है ना, तो, अ, Insolation कौन-कौन से फैक्टर्स से गवर्न्ड होता है वो क्लास हम लेकर के आएंगे नेक्स्ट, यानी कि Lecture 4 में। So keep learning and stay tuned, take very good care of yourself, bye.